नमस्कार मैं हुश्य ब्रासुमन यूपी में आम आदमी की बात क्या करिये जब पुलीस ही सुरक्षत नहीं है संभल की घटना ने फिर से एक बार कानून विवस्था की गाल पर तमाचा जड़ा है बदमाशों ने खाकी वालों को गोलियों से भून दिया है कानून के दो रखवाले अपराद की भेंट चड़ गए है जिन पर आम लोगों की सुरक्षा करने का दारूमदार था उनकी बेख़ौफ बदमाशों के आगे एक नहीं चली मामला संभल का है कैदियों की एक गाड़ी पेशी के लिए आई थी बदमाशों ने गाड़ी पर फाइरिंग कर दी सर्याम दो पुलिस वालों का खून कर दिया तीन कैदियों को छुड़ा कर ले गए और सरकारी राइफल तक लूट ली अब इससे ज़्यादा डरावनी स्थिती की कलपना अब क्या कीजिए बदमाशों की हिमाकत देखिए कि उन्होंने पूरी प्लानिंग के साथ अपने साथियों को छुड़ाने के लिए हमला किया अपने प्लान में काम्याब हुए और कानून विवस्था लाठी पीटती रह गई आखिर इस अराजकता की स्थिती के पीछे कौन है सरकार के दावों का क्या हुआ ये सबसे बड़ा सवाल इस वक्त पैदा हो रहा है अराजकता की एक और तस्वीर दिखी है सोनभदर जिले में वहां के उबबा गाओं में मामोली जमीन विवात के साथ ये पूरा मामला शुरू हुआ था ग्राम प्रधान और ग्रामीनों के बीच लड़ाई हुई फाइरिंग में एक ही पक्ष के नौ लोगों की हत्या कर दी गई आरोप यह है कि प्रधान पक्ष के लोगों ने ग्रामीनों पर फाइरिंग शुरू कर दी थी करीब 25 लोग इसमें खायल हुए मरने वालों की संख्या और जादा बढ़ सकती है इस दोरान वहाँ पर जम कर लाठी डंडे चले मरने वालों में छे पुरुष तीन महिलाएं बताई जा रही है और यह भी बताई जा रहा है कि यह पूरा मामला जो है दो साल पहले करीब शुरू हुआ था पहले भी इस जमीन को कबजाने की कोशुश की गई थी लेकिन पहले भी ग्रामीनों ने विरोध किया था प्रधान पक्ष ने इस बार फाइडिंग जो शुरू की उसमें नौ लोग मारे गए फिलाल इस मामले में लगातार गिरफतारियां हो रही है 24 लोगों को गिरफतार किया गया है पुलीस ने इस नरसंगार में इस्तिमाल किये गए दो असलोहों को मरामत कर लिया है जिला अस्पताल शावनी में तबदील हो गया है गाउं में भी शांती विवस्था काईम रखने के लिए पुलीस बलतैनात है पुलीस ने जानकारी ये दी है कि जमीन विवाद पहले से चल रहा था और इस घटना के बाद लॉइन ओर्डर कट घरे में है वहीं आज कॉंग्रस डेलिगेशन ने सुन भद्र पहुंश कर गाईलों का हाल चाल जाना कॉंग्रस बिधायक जैकुमार ललू ने कहा है कि सरकार में कानून विवस्था का बुरा हाल है योगी सरकार को स्तीफा देना चाहिए और इसके जिम्मेदार सरकार है नैतिक्ता के आधार पर मुख्ध मंत्री जी को स्तीफा देना चाहिए शीष जमीन पर आदिवासी गण जो पिछले बर्सों से वहां काबिज है उनकी जीवका का उपारजन है जोत वो खाकर अपना भरन पोशन कर रहे हैं ऐसे में उनकी जमीन को छिनना कहीं न कहीं उनके साथ बड़ी जाती थी ये लोग लगातार तहसील दिवस ठाने दिवस मुख्यमंत्री के पोर्टल और तमाम जगों पर अपनी सिकायद दर्ज कराए लगातार सरकारे समिच्छा करती है अकि किस बात की समिच्छा होती है इनके प्रभारी मंत्री आते हैं, मुख्यमंत्री समिच्छा लेते हैं मंडलवार, किस चीद की समिच्छा लेते हैं, आकि समिच्छा होती तो साय दीन आदिवाशियों के साथ इस तरह की घटना नहीं होती है। बड़ी संख्या में सपा के निता मौझूद रहे, सरकार के खिलाफ अपना आकरूश व्यक्त किया, तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं, सपा निताओं का कहना है कि BJP सरकार बनने के बाद प्रदेश में कानून विवस्था लचर हो गई है, आई दिन हत्या बलापकार करताओं की हत्याएं हो रही है, बहन बेटियों की इजद लूटी जा रही है, और उत्तर प्रदेश में तो पुलिस भी सुरच्छित नहीं है, लोग पुलिस को गोली मार रहे हैं, आप सोचे जिस प्रदेश में पुलिस का भय खतम हो जाए, पुलिस की हत्याएं हो रही हो वो प्रदेश को आप केवल जंगल राज कह सकते हैं और ये जंगल राज योगी सरकार को सायद नहीं दिख रहा है दिलीक में बैठी सरकार को नहीं दिख रहा है और उत्तर प्रदेश के महामहीम गवणनर सहाब अब आप नीन से जागो और देखो चस्मा उतारो आर्सेस का चस्मा उतारो भारती जन्ता पार्टी का आम आदमी का दुखदर्द समझो तो कहां तो दावा किया गया था राम राज का लेकिन विपक शाज आरोप लगा रहा है कि जंगल राज जैसी सिती बन गई है उत्तर प्रदेश में और इसलिए हम सरकार से सवाल खड़ा कर रहे हैं कि क्या ये राम भरो से राज चल रहा है उत्तर प्रदेश में तीन खास मेमान जुड़ गए हैं हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए ओपी सिंग बीजेपी क्योर से हमारे साथ जुड़ गए हैं श्रीधर पाठक पूर वाईपेस हैं वो हमारे साथ रहेंगे इस चर्चा में डीपे शुकला जी जुड़ गए हैं हमारे साथ जो कि वरुष पत्रकार हैं आप सभी का बहुत स्वागत है शुरुआत में ओपी सिंग जी आप से करना चाहती हूँ और सवाल यही कि दावे बहुत बड़े-बड़े थे लेकिन जो स्थिती पैदा हुई है संभल की घटना देखे सोनबदर की घटना देखे हम कल से चर्चा कर रहे हैं जो नहीं होना चाहिए था वो हुआ और इससे जादा खौफनाक शर्मनाक स्थिती क्या हो सकती है पद्र की जिसकी आप चर्चा कर रही है वास्तों में दुखद है चिंतरी है और सरकार के लिए और पुलिस डिपार्टमेंट के लिए चुनवती पूर्ण भी है लेकिन योगी जी की जो सरकार है वो निरंतर इस पर काम कर रही है अपरादियों के बृद एक प्रकार से उन्होंने अभियान चला रखका है और इसी के तहट खुद मंडली समिक्षा योगी जी स्वेम मंडलों पर जाकर कर रहे हैं जिसमें स्वेम वो इस बात को देख रहे हैं कि अपराद की क्या इसकिती है जिसमें समिक्षाओं बैठकों और लिस्ट जो निकाली जाती है जो सूचियां होती है उसी पर तो हमारा सवाल है कि क्या ये सिर्फ खाना पूर्ती के लिए होती है क्या ये रस्मदाईगी के लिए होती है कि अपने साथी कैदियों को छुडा कर ले जाएंगे, साथ-ाथ लोग वहां पर आते हैं, भून देते हैं गोलियों से पुलिस वालों को, दो की मौत हो जाती है, तीन कैदियों को भगा ले जाते हैं, आप कहते हैं कि लिस्ट बन रही है, आप कहते हैं कि समिक्षा हो रही है, मैं संबल की घटना जो हुई है यह वास्तों में दुखद है और देखिए इसके पहले घटना और भी मेरट में हुई थी जहां पर की एक एक लाग के इनावी ब्रदमास को पुलिस पर गोली चला करके और उसको छुड़ा ले गए थे जिसमें दोगा की बाद में दस बारा दिन बाद दो रट गृद्र दिखिघ और इक पराधी थे उसके साथ पच्छा पच्छा जार के तीन और अपरादी थे और तीनों के तीनों को पुलिश ने मार गिरा है ऐसा नहीं है जिन लोगों ने दुस्ताहस किया है वह है तो योगी सरकार में बच्छे की नहीं उन पर ढाई-ढाई लाक रुपे का इनाम्भी गोसित वा स्थिकेशन देंगे आप सोन भद्र में जो हुआ आप समझ रहे हैं कि नौ लोगों को एक साथ भून दिया गया गोली से ग्राम प्रधान के आदमियों पर आरोप लगा हुआ है और यह जो लॉइन और की आप बात कर रहे हैं पहले से सिती दुरूस्त होने की बात कर रहे ह यह क्यों नहीं माना जाए कि सिती और पहले से खराब हो गई है क्योंकि नौ ग्रामीन वहाँ पर मर गए हैं सर महिलाएं उसमें तीन शामिल हैं आप कैसे कह रहे हैं कि सिती ठीक है प्रशासन निकला परवाही हुई है क्योंकि अगर प्रशासन इतना लंबा भी बात चल लहाँ था यदि उसको सुझाया होता तो इस तरह की सायद घटना की पुर्णा विश्टी या गटना होती है ना तो इसके पीछे कई तरह के फैक्टर्स काम करते हैं और जो परिस्थिती पूरी बनती है उसमें कानून, पुलीज़, प्रशासन, सरकार सबका दोश होता है और कहीं न गईँ अपराधियों के मन में अपराधियों के मन में ये हिमत कहा से आती है उनको लगता है कि उनका कुछ नहीं ब्गड़ेगा इसलिए अगर ऐसा होता तो अब तक नामी गामी चिंडित अपराधी मापिया अब तक 86 मारे जा चुके अब तक नामी है वो आपके आखनों पर गाउर को शिकार ओविए देख रहा है वो आपके अंकरों पर गौर नहीं कर पाएगा सर माफ कीजे मुझे वो इस तस्वीर को देखेगा जो खौफ पैदा कर रहे है पुलिस वाले जुम पर जिम्मेदारी होती है सुरक्षागी वो लिए सुरक्षागी नहीं है इसको को आप सुिकार करेंगी न वो 86 लोग कौन मारे गए पुलिस वाले भी सुरक्षित नहीं है तो उन आखणों पर गौर करेगा आम आदमी या पhr इन तस्वीरों को देखकर कि उसके जहन में जो डर पैदा होता है उस पर भी हमें सोचना पड़ेगा ने बिल्कुल टीट पह रहे हैं आंकड़े अपनी जगा है लेकिन इस तरह का जो अपराद है वो लोगों के मस्तिस्क में मनों मस्तिस्क में वो भै पैदा करता है कि भई क्या हो रहा है और हमारे साथ भी क्या लेकिन इस सब के मुकद में चलते रहते हैं और उनका फैसला नहीं हो पाता है तो इसलिए सिविल प्रक्रिया में कुछ ने कुछ सरकार को संसोधन करना पड़ेगा इसको इसके लिए एक कमेटी बनानी चाहिए जो की सिविल प्रक्रिया को वो सरल करें और इसका सडली करन के बाद इस तरह कि नहीं हो जो ग्राम प्रधान के आपनियों की जो बात हो रही है सोन भद्र में अगर वाकई उन्हें कानून का खौफ होता अगर वाकई ये डर उनके अंदर होता कि अगर हम की हरकत करते हैं अगर इतने बड़े पैमाने पर कदम उठाने से पहले कि वहां पर लोग प्रदर्शन कर रहे हैं लोग विरोध कर रहे हैं हम उसके तहे तक नहीं जाएंगे हम हमें कोई मतलब नहीं है कि विवाद किस चीज को था लेकिन नौ लोगों की जान गई है सर जान लेने का हक कैसे है इस प्रदेश में कैसे किसी राम प्रधान के आद्मियों को रामिरों का जान लेने का हक मिल जाता है। मुकद्मों की इस प्रक्रिया को कुछ ऐसा करें जिससे समय कम लगे। और फैसले जल्दी हों और सजाएं लंबी मिले। सिर्फ खोलती है बलकि ये भी लगता है कि राम राज का सपना दिखा के अब सब कुछ राम भरों से लग रहा है। आप कितना इतिफाक रखते हैं सर। मुडवेर इस्टर के सो रही है अब नोटा में मुडवेर होई उसमें जब जांच हुई तो पता चला एक निर्दोस लड़के को पुलिस वाले ने मुडवेर में दिखा के माग दिया गया। मुडवेर के सच्चाई खुली मत्वरा में तालाब के पास में मुडवेर दिखाय गया वहां पे एक निर्दोस बच्चे की हत्या हुई मुडवेर इस्टर के सो रही है। आपको ध्यान होगा पहले मुडवेर जब होती थी मुडवेर में बद्वास मारे जाते थे उस जिले में छेचे महिना क्राइम कंट्रोल होता था। अब मुडवेर की तो सहलक है आए दिन लगवग देखा जाया उसतना हर दिन तीन-चार मुडवेर हो जाती है। इसके बाद भी यूपी में अपराध कहीं कम नहीं हो रहा है। कल लखनों का मामला देख लेजिए कि सरयाम बीती रात में गूमती नगर में एक हत्या हो गई एक अस्वतार के मैनेजर के हत्या हुई। इसमें भी पुलिस अभी कोई शुराग नहीं पाई। ठाकोगर में एक रेशम नाम के यूग की हत्या हुई। उसमें सत्तापक्स के एक जुड़ी महिला का नाम उसमें आया। उसमें भी कारवाई नहीं हुई। अब आईए सोंधभद की बात। सोंधभद का जैसा मामला बताया दागा दो साल प्राना मामला है। आईएस की जमीन थी आईएस के बेटी और पतिनी के नाम उजमीन थी। पतिनी ने जो नबे विगहा जमीन था अनका टोटल पतिनी ने अपना जमीन प्रधान को बिज़ा था। इसे आप खुदी अनमान लगाईए कि अगर दो साल कंतराल में वहां का प्रसाशन काम की होती कोई कारवाई की होती तो साइद यह इस्तितिन होती दस लोगों की मौत मैं आपको बतातूं आज एक मौत और बढ़ी है दस लोगों की टोटल मौत हो चुकि उसमें और मौत की विभाग के जो खुपिया विभाग आगे उनको भी तंखा मिलता क्या काम कर रही है तो लाइन आडर के स्थिति क्या है किसी से बताने लाइन बात करेंगे और बहुत महत्पुर्ण बात आपने कहीं डीपी जुकला जी कि मुटभेड़े हो रही है जो आंकड़ा ओपी सिं तीन महमाने हमारे उनके पास देखे करके आना चाहती है ओपी सिंग जी शुरुवात आप से और जो सवाल हम ब्रेक से पहले चोड़ कर गए थे कि एंकाउंटर हो रहे हैं आप आकड़े गिनवा रहे हैं हम उनको मान लेते हैं लेकिन स्थिती जमीन पर क्यों नहीं बदलत आप से जब आपने चर्चा किया तभी मैंने कह दिया तक इसमे प्रसासन निकला परवाई है यह दि प्रसासन उस जमीन का निप्टारा किये होते दोनों को बैठा करके उसका निप्टारा कि तो यांनि क्या आप लोग इंकांटर पर जोड़ा दे रहे हैं नीतियों पर और प्राधियों को जेल में नहीं डालेंगे है उपराधियों को उटवेड़ में अगर यह नहीं बेजा जाएगा तो सुधरने का तो यही तरीका उस पर कारवाई हो रहे है वो तो योगी जी कठो रहा है उनकी नीत-वनियत-दोर पुलीस के काम करने का धरा है वो नहीं क्या जो नेतियों पर सरकार काम कर रही है उसको फिर से एक बार सोचने के जरूब है इस बात के लिए चुनवती दे रहा हूँ कि आज के तारिक में उत्तर प्रदेश में जितने नामी गामी माफिया अपराधी चाहे वो किसी पार्टी द्वारा सनक्षित और संबर्दित रह कि एक सब्ता के अंदर मारे गए ये भी जो है देखिएगा दो तीन दिन के अंदर लिस्चित रूप से मुटबेड में इनके किलाब कारवाई होगी पिशबर कारवाईयां हमेशा बाद में क्यों होती है आज क्या सिति बदली है जो हम एक रवया देखते हैं पुलीस प्रिशासन का कि हमेशा घटना हो जाने के बाद कारवाई होना अगर पहले से सचेत रहे कानूं तो क्यों ये घटना होंगी धियाख्या हम जो ली चलता है इसा है मुडवेर में नहीं रही बात कानुंद बेऊस्था की मुडवेर अगर वास्तविक बदमास मारे जा रहे हैं जैसा की ओपीसिंग सामने कहा आपराध पर क्यों नहीं अभी तक साथ पुलिस कर्मियों की जान गई मुड़ियर में पुलिस कर्मी भी हमारे जान गवाए हैं उसके बावजूद भी अपराद पर अंकुछ नहीं आपको लगता है श्रीदर पाठक जी कि नीतियों पर विचार करने की जरूरत है क्योंकि अगर उनका जो फल है हम जम और एक लंबी कमेटी इस पर बैठाई जानी चाहिए मेरी सोच है कि इनको आज की आवस्यक्ताओं के अनुरू एक अलग से उत्तरप्रदेश पुलिस अधिनियम बनाया जाना चाहिए ताकि क्राइम होने के पहले ही पुलिस अपनी कारवाई कर सके उसको इस बात का लीगल अधिकार दिया जाना चाहिए जिसकी कमी है इस समय और जो हमारा बरतमाना एक्ट है यह तो डिल सो साल पुराना है उस समय यह पर इस्थितियां नहीं थी ऐसा कुछ भी नहीं था लेकिन अब इस्थिती ऐसी आ गई है कि इने उत्तरप्रदेश पुलिस अधिनियम बनाना कि इस साथ की अधिकारी है उन बदमासों की फुद भी नहीं हो गई है और जाहिर से बात है इतनी बड़ी घटना जिसमें हम अपने दो जवान को खुछ चुके होगा अब सोचिए उनके पनवार क्या बुज़ा रहा होगा और जैसा कि उपी सिंग सामने कहा कि नामी गिरामी बदमास को बाहर नहीं है तो जो यह बदमास है इनसे को निपटेगा बिलकुल इनसे निपटना भी सरकार की जिम्मदारी है और जब तक यह नहीं होगा तब तक आ हमाने पास उतना ही था बहुत शुक्रिया आप सभी काम से बातशीत करने के लिए इस चाहिए